वेल्कम बैक टू मैं चैनल टिपस एंट्रिक संगीता आज मैं आपको बताऊंगी कि मैं कुछ पॉट खरीदी हूँ अपने गार्डेन के लिए और देखने में बहुत ही प्यारा है और वो मिट्टी का है तो आएए मैं आपको दिखाती हूँ यह हमारा मिट्टी का पॉट है और देखने में बहुत ही सुंदर है देखिए यह हमारा दो हैंगिंग पॉट नहीं है यह हम टेबल पे रख सकते हैं कहीं भी इसमें हम पानी डालके आज ही हम इसको खरीदे हैं इसलिए मिट्टी है तो इसको हम पेंट भी कर सकते हैं धोके हमने नहीं रखा जैसे मैं बहुत अच्छा लगा इसको देखके कि कि इतना प्यारा प्यारा बना हुआ है मिट्टी का हम लोग प्लास्टिक का खरीदते हैं सीसे का खरीदते हैं लेकिन इतना इसमें हम किसी भी तरह का जो पानी में पौधा रह सकता है इसमें हम डालके रख सकते हैं और बहुत ही वाँ चुना कर आदि यहां जो हैं लेनों में बना हुआ है और देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है और ये देखें, ये कच्छुवा बना हुआ है, टॉर्टवाइस का सेव कितना अच्छा लग रहा है, ये हमारे पास इस तरह के चार हैं, तीन बड़े-बड़े हैं और एक छोटा है, ये सबसे बड़ा है, और ये देखें दूसरा, इसमें हम किसी भी तरह का प्लांट्स देखें, और ये देखें, ये हमारा, तीन है मेरे पास, इतना अच्छा लग रहा है देखने में, ये सबसे छोटा है, ये देखें, हमारा हैंगिन बास्केट की तरह हम इसको भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें तांगने वाला बना के दिया हुआ है, देखें, कितना अच्छा लग रहा है, इस तरह से हम इसको वाल में, या कोई बड़ा काटी-बाटी हो, उसमें भी हम इसको लगा के रख सकते ह हैं, और ये सबसे बड़ा काट, जो है डख, देखें, कितना अच्छा लग रहा है, ये डख है, इसमें हम इस तरह से पौधा डाल के लगा सकते हैं, कितना प्यारा है, इसमें हम कोई बड़ा पौधा भी लगा सकते हैं, और इसको हम कहीं पे रख सकते हैं, देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है, ये सारे पौट को, जितनी भी पौट है, इसको हमने 200 में खरीदा है, जितना भी है, इसको हम 200 में खरीदे, और यह हमारे गार्डेन को एक नया लूप देगा बहुत ही अच्छा लगए मैं इसमें पौधा लगा के भी आपको दिखाऊंगी फ्रेंट्स अगर आपको मेरा वीडियो पसंत आया तो फ्लीज लाइफ सेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए मेरा इंस्ट्राग्राम अका था है प्रबादे कि एकुश्य सब्सक्राइब जरूर कार रवाचिए था है झार ओढ़िए